कि कि हलो दोस्तों इसले क्लास में तो फ्योरी इसका देखे थे फर्मूला का फ्र्मूला नियां करते हैं आज हूं इसका चेप्राइश ठार्ट करते हैं मानिकालने के लिए सेयल कोछे देक कमाने में अब पुर्नाहिक हर तो मैं तेफमार्ष य है निए क्या है कि दूनें पूर्नाहिक य ही का जीको ओंइ हुआ मैसे चाहरा जोए जीडू से फ्याने पाई वाई फोर यहां केस माल लेते हैं केस फ़र्ष्ट में एन बरबर जीरो ने रिए जीरो भी तुनाल संख्या है तो टेन माइनिस वन पर पावर जीरो तेन के जिरो चला गए है पाई वाई फोर तो यह आपका आजाएगा टेन किसी भी अंके οपर जीरो रहता है चाहे लीचे कुछ भी लिखा हो उसका ठान हो जातायस आसार और 9 यह क्या है तेन पैंटालिस तो यह पैंटालिस का विलू वह उता है अब लेते हैं के सेकेट के सेकेट लेते हैं इन बरब पर वाद तब क्या आजाएगा आपका एन माइमस वन पर 1 नहीं रहें हैं यांधर इसजाएगा है यह हो सामने nies तो 360 भी छुपा रहता है तो यहां एंगल चल्ण नियम लगाना परेगा क्या लगाना होगा एंगल चल्ण नियम तो 360 कहां है यहां है यहां आपका 360 पहले जीर होता है अगर भूता है तो 360 पहले होते हैं तो 360 माइनस का ठीटा फेड़ा इस घर की बात के जा रहा है और सक्षन नहीं को कुछ और धालिस रहा गया सब्सक्राइब करका लोगाना होगा थे मैंने सब्सक्राइब मैंस वाल अगया बतल़ कि एकवार पलस में बनार एक वानारा है साट ईसली हमस काकल सकते सकारे लोग तेन हैą परावरें पाई वाई-फोड हाल ओक देखिए पलस माइनस1 आएगा ते महली है यह तो देख लेकर संफ्र झारी मिस्क्रate पाई को चेज़ करते हैं 180C में ना और बटे का 12 तो इसको हम काटे लिए इसको काट देते हैं ना ये गुणाब का 15 वार तो ये ओ गया कर दो करके 105 अब 105 पर एक सो अंगल नियम से तो 1805 वार लिख सकते हैं कि तो 180C प्लस 15 तो इंगल चेहिं नियम देख लेंगे 180C में तो नोचें है 15 का डिगरी माइनस प्लस है कि हर्स्ट कॉइडर्ट और फोजेटी तेंट पंद्रा का धिरू नहीं जानते हैं फर्मुला लगा ज़ते हैं प्लस इस अफ़ी कि तालिस माइनस तीश जाएगा तो इस दालिस में तेंगा तंद्रा इसबां फर्मुला वह ज़ते एंए माइनस बी का फर्मुला सिद्धें किये कर दें कि एक एक माइनस बी का इसी पर आपका कम्प्लेट होगा है माइनस बी माइनस बैल बड़े नुब या वन पलस टेने इंटू अब सब का बिलू इसका बिलू वार इसका बिलू वार वाई रूर्ट्री त्रिया एक रिखने के रूद नहीं है, 1y, रूट 3, अब इस काम दो अच्छे से LCM दे लेंगे, और LCM दे रिख्वादी आपका, कम्प्लीट हो जाएगा, देखते हैं, रूट 3, रूट 3, रूट 3, माइनस, वन, बाई, का रूट 3, नीचे भी जाएगा, रूट 3, पलस वन, बाई, का रूट 3, यह कें सी, बच देखा, नीचे रूट 3, पलस वन, ऊपरने रूट 3, माइनस, पर नेकरन, पलस है तो माइनस से रूट 3 माइनस 1 और रूट 3 पलस 1 तो क्या आगे आपका रूट 3 माइनस 1 का हौल स्क्वार और बढ़े का हो गया रूट 3 a माइनस b a थे एपलस 2 a स्कॉार माइनस b स्क्वार a माइनस b का होल स्क्वार a स्क्वार b स्क्वार माइनस का 2ab बटे में 3 माइनस 1 ये जूल कर के 4 माइनस 2 रूट 3 घट करके दो उपर से दो को अबर दो माइनस रूट 3 और बटे का दो ये कें से 2 माइनस रूट 3 ये आपका कम्प्लेट हुआ इसको नोट कीजिए नेक्स कोस्चन है ठीक फश्ट ये सावित करने वाला है ये लेचेस आरेचेस को दुरूत रपता बरावाद इधाना है तो उसके लिए क्या करेंगे बस फर्मुला याद रखना है फर्मुला याद रहेगा बहुत ही असानी से बनेगा फिर आपको लगेगा नहीं कि कोई यह साम यहाः नहीं था यहां किक खरण कितेम अ और लों मेरे मैं डिका फर्मुला है तो पलस में लिखते हैं कॉस ए माइनस बी का फर्मूला याद की यह कॉस से कॉस भी पलस साइने साइन भी याद आगे यह फर्मूला यहां अपलाएं होगा यह पलस में आगे पीछे रहें कोई दुकर है को चलते हैं यह क्या दे रखा है मिलंग्या कउसे अंदिस को अ का इसको क्गया कर लेक्ते इसको बले इसको बले है इसको द क्या और मिलालेजियों यह ँआ है तो cos A, cos B, plus sin A, sin D, cos A-B, cos A-B, A मेरे पास कितना है, A plus 1, इंटो का X, B मेरे पास कितना है, A plus 2, इंटो का X, अब इसको सिर्फ हल करना है, cos, पुना कर दिजी इसको, 10X, plus का X, minus 10X, minus का 2X, ये तो गया है, तो cos 2X में X गया, minus का X, आगे minus मतलत 360 छोपा हुआ है, तो इंगलचे में हम लगा लेंगे फटक से एक दम, ये ध्यार रखना है, नहीं पिजाद है, तो पीछे का दूरी ज़रूर देखे, तो 360 minus इस घर की बात हो रहा है, इसमें cos होता है, और 360 में नोचे, मतलग क्या बचा, cos X, क्या है, X है, ये आपका RHS आ रहा है, आया तो सही, लेकिन इहां, X स्रीफ लिखा हुआ है, मतलग कि question में ही आप छोड़ दियों होंगे, कौस X यहां लिखना चाहिए था, है ना, next question, चौथा नंबर ये सी भी करना है दो नों तरफ, तो देखते हैं, चुकि 3X बराबर होता है, 2X प्लासिक, सही है, 3 को हम लिख सकते हैं, दो और एक पी, अब उपर 3 के फर्मेट में है, तो क्या करते हैं, दो नों तरफ, टेन लगाने का, दो नों तरफ टेन लगा देते हैं, तो ये हो जाएगा, टेन 3X, और ये हो जाएगा, टेन 2X प्लास एक्स, तब यहां फर्मूला एक बाल गया, टेन A प्लस B का, टेन A प्लस B का, टेन A प्लस B का, टेन A प्लस B का फर्मूला याद नहीं ठीक है, नहीं है, तो लिखते हैं, टेन A प्लस B, टेन A प्लस B, टेन A प्लस टेन B, टेन A प्लस टेन B, इसके अधार पर, लिख देते हैं क्या करता तेने एक्स और तेन एक्स और ब्रावर में तो यह से जुना कि एक से गुना करेंगे तब तेन 3x तो इसको इससे भी दूबना करना है तेन 3x तेन 2x और तेन x इधर क्या बच गया तेन 2x और प्लस में तेन x आप क्या करेंगे इस दोनों को उठा करके इधर ले आईए अब इस माइस वाले को उधर भेल दी जिए प्लस हो जाएगा तो तेन 3x दोनों प्लस है दोनों इधरा करके माइस तेन 2x माइस कर 3x यह माइस उधा जाका करके प्लस तेन 3x तेन 2x और यह तेन x यह आपका प्रूप हो गया यह सिदि करता है चलिए नोट किजिए